जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम बनाएंगे पंद्रह डिग्री का कोण। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक किरण लेनी है ओ ए, ठीक है। अब ओ ए हमने किरण लेनी है और हमें कोण बनाना है पंद्रह डिग्री का। तो पंद्रह डिग्री का कोण बनाने के लिए उससे पहले हमें चाहिए तीस डिग्री का कोण, और तीस डिग्री का कोण बनाने से पहले हमें चाहिए साठ डिग्री का कोण। तो हम शुरुआत करेंगे साठ डिग्री के कोण से, ठीक है। अब हम यहाँ पर, यहाँ से इसको हम कंपास को रखते हैं यहाँ पर प्रकार को, और ओ को केंद्र मानकर हम इस तरह से एक अर्धवर्तुल बना लेते हैं। ये अर्धवर्तुल हो गया, ठीक है। अब ये अर्धवर्तुल हो गया तो यहाँ पे जो पॉइंट आया है इसको हम नाम देंगे बी। पहले हम बना रहे हैं साठ का कोण। अब इस बी को केंद्र मानकर हम यहाँ पहली चाप लगाएंगे। तो पहली चाप हमारी होती है साठ डिग्री के कोण की, ठीक है। तो सी ओ बी हमारा हो गया साठ डिग्री का। अब हम सी ओ बी का करेंगे द्विभाजक। कैसे करेंगे? सी ओ बी का द्विभाजक, बी पे हम प्रकार को रखेंगे और एक चाप, और जो यहाँ हमें पॉइंट मिला है सी, इससे एक चाप, ये हो गया सी ओ बी का द्विभाजक, ठीक है। अब ये इस तरह से हम यहाँ पर एक किरण डाल देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमें मिल गया तीस का, हमने सी ओ बी का द्विभाजक किया तो हमें मिल गया तीस का। अब हम करेंगे डी ओ बी का द्विभाजक, क्योंकि हमें पंद्रह डिग्री का कोण बनाना है, ठीक है। तो तीस जो है पंद्रह का दुगना होता है, पंद्रह तीस का आधा होता है, ठीक है, पंद्रह तीस का आधा होता है। इसलिए अब हम डी ओ बी का करेंगे द्विभाजक, क्योंकि डी ओ बी तीस डिग्री का कोण है। तो डी ओ बी का द्विभाजक करने के लिए बी पर प्रकार को रखिए, यहाँ से एक चाप, और डी पर प्रकार को रखिए तो यहाँ से एक चाप, ठीक है। अब जो हमें चाप यहाँ पॉइंट मिला है इसको हम जोड़ देंगे इस तरह से, तो हमारा हो गया ई ओ बी पंद्रह डिग्री का कोण, ठीक है। पंद्रह डिग्री का कोण बनाने के लिए पहले हमें साठ का चाहिए था तो हमने साठ का बनाया, फिर उसका द्विभाजक किया तो तीस आया, फिर उसका द्विभाजक किया तो हमें मिला पंद्रह डिग्री का कोण। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत।